आज मैं voltage distribution का concept समझाता हूँ और power का भी तो देखो अभी 220 volt की supply है तो ये bulb देखो कितना तेज गिलो कर रहा है ठीक है अब जैसे की मानलो ये bulb निकाल देता हूँ मैं यहां से और ये अब series में लगा रहा हूँ मैं अब जैसे ही मैंने इनको series में लगाया तो देखो कितना धीरे-धीरे गलो कर रहे हैं क्योंकि जो 220 volt की supply थी वो distribute हो गई ये अब तीनों वल्ब पर ठीक है अब इससे की power हो गई है कम तो brightness भी हो गई है कम इसलिए ऐसा बोलते हैं जब series में वल्ब लगाते हैं और एक ही power supply हो त switch से सारी चीज़ें चल जाती है अब जैसे की मानलो मैंने यह हठा दिया तो सारे के सारे बंद हो गई इसको जोड़ दूँगा तो यह फिर से चालू हो जाएंगे लेकिन पैरलल में क्या होता है एक switch से एक ही चीज़ चलेगी series में